हे गाईस वेलकम बैक टू स्टाइलो बुटीक फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम फोर टक्स ब्लाउज की कम्प्लीट कटिंग करना सीखेंगे स्टेप बाई स्टेप मैं आपको एक एक सीज क्लियर करके यहां पर बताऊंगी तो आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज आप वीडियो में एंड तक जरूर बने रहेगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर से कीजिएगा तो चलिए गाइस आज का वीडियो हम शुरू करते हैं तो यहां पर देखिए ब्लाउज बनाने के लिए मैंने यहां पर 80 cm यह फैबरिक लिया हुआ है और यह जो हमारा यहां पर यह मैन फैबरिक है और इसमें अस्तर लगाने की ज़रूरत नहीं है तो सीधा इसकी हम मैन फैबरिक के ऊपर ही करेंगे अगर आप अस्तर वाला ब्लाउज बना रहे हैं तो आप अस्तर के ऊपर कटिंग कीजिएगा मैथर इसका सेम रहेगा सबसे पहले देखिए यहां पर हम मैन फैबरिक को उल्टी साइड से इसको जो इसकी कपड़े की रोंग साइड है उ कपड़े को निज़े से सीधा कर लें और यहां से देखिए इस कपड़े की फोलेड साइड है सबसे पहले यहां पर हम ब्लाउज का जो बैक पार्ट है इसकी कटिंग करेंगे तो सबसे पहले दीखिए यहां पर हम लेंथ के लिए निशान लगाएंगे जितने भी आपके ब्लाउज की तैयार लेंथ है उसमें आपको वन इंच प्लेस कर लेना है तैयार ब्लाउज हमारा यहां पर थर्टीन इंच है तो इसमें वन इंच प्लेस करके मैंने लेंथ के लिए 14 इंच बनिशान लगाया है और इनिसांस को मैंने सीधा कर दिया है इसके बाद दिखिया यहाँ पर बात आती है शोल्डर की तो पीचे से आपका अगर गला डीप है तो आपको यहाँ पर शोल्डर लेने हैं 75 इंच अगर आप यहाँ पर बोट नेक बना रहे हैं तो इ 5.75 इंच तो इस तरीके से आपको एक बोक्स बना लेना है और यहाँ से एक निशान हम हाँ पिंच पर लगाएंगे बार की तरब और इसको यहाँ से तिर्चा मिला देंगे इस तरीके से इस बात का आप यहाँ पर जरूर से ध्यान रखें इसके बाद देखें यहाँ पर हमें वन इंच की यहाँ पर आर्म होल में गोलाई कर देनी है इस तरीके से और यहाँ पर देखें हम आर्म होल का शेप इसके बाद देखें यहां पर हमें छीस्ट के लिए निशान मार्जन के लिए और यहांपर हमें कमर का भी फोट पाट लेना है और यहां से हम 1 इंच एक्स्टरा लेंगे जो हम बैक में फ्लेट्स लगाएंगे उसके लिए और इसके बाद 2 इंच सिलाई मार्जिन के लिए ले लेना है इनि शांज को हम सीधा मिला देंगे इसके बाद देखें यहां पर हम नेक के लिए मार्किंग करेंगे तो यहाँ पर हम neck width 2.5 inch रखेंगे, इससे ज़्याद़ आप यहाँ पर ना रखेंगे, और neck length यहाँ से देखिए हम 10 inch रखेंगे, आप चाहो तो यहाँ पर इसमें 9 inch भी रख सकते हो इसी measurement में, और यहाँ पर 11 inch तक भी रख सकते हो, मैंने आपर 10 inch रखी है, और नीचे से मैं यहाँ पर 3 inch रखी है, इससे निचान्स को सीधा मिलाएंगे, और यहाँ से हमें neck का shape draw कर लेना है, मैं यहाँ पर simply इसमें round neck बनाऊंगी, आप चाहो तो यहाँ पर इसमें कोई different design भी बना सकते हो, इसके बाद देखिए यहाँ पर हमें एक निचान half inch पर लगाना है, और य तक्स की length यहाँ पर हम 3.5 inch रखेंगे, और यहाँ पर देखिए इस निचान के दोनों तरफ हम half inch पर निचान लगाएंगे, और इस तरीके से टक्स यहाँ पर draw करदेगे, यहाँ पर देखिए, जो हमने half inch पर यह निचान लगाया है, इसको यहाँ से पिर्चा मिलाएंगे इस तरीके से तो जब भी आप डीप नेक ब्लाउच बना रहे हैं तो इसको यहां से देखिए अगर आज की वीडियो आपको पसंद आये तो प्लीज वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर से कीजिएगा तो इसको दिखे मैंने यहां से कट कट दिया है और दिखे आपको डीप नेक में एक बात का यहां पर ध्यान ओर रखना है शोल्टर को हमें हाफ इंच या फिर क्वाटर इंच जितना गले की तरफ डाउन करना है यह दिखे इस तरीके से तो इसके जो आपके कंदे गिनने की प्रोब्लम अगर बहुत से लोगों को आती है तो प्रोब्लम नहीं आएगी इस बात का यहां पर आप ध्यान रखें और जो हमने तिरची लाइन ड्रोग की है इसको हम बाद में कट कर देंगे पहले यहां पर हम फ्रेंट पार्ट की कटिंग करेंगे तो चलिए इसकी हम यहां पर मार्किंग कर लेते हैं तो अभी देखिए जो यह बचावा फैबरिक है इसको हम यहां से पकड़ेंगे यहां पर देखिए इस कपड़े की ओपन वाली साइड है यहां से इसको हम रखेंगे सबसे पहले यहां पर हम हुकाई पट्टी के लिए मार्जन छोड़ेंगे जितना कपड़ा आप हुकाई पट्टी में दबाते हैं उतना कपड़ा आपको यहां पर एक्स्ट्रा छोड़ देना है मैंने यहां पर हाफ इंच कपड़ा एक्स्ट्रा छोड़ दिया है हुकाई सब्सक्राइब कर लेंगे गति क्या में इसको एक एक डिंटिटी ही कर लेंगे killed इसके बाद कि आन्ज़ का देखी देख़ी कॉंकर इस्में हम च यह जो जूइंड करने है व ineद ल इक दो डाया है हो देखिए फरंट-बार्ट में में और साइड से मैंने इसको 1.5 इंच बढ़ाया है क्योंकि जो आर्म होल में टक्स लगाते हैं उसके लिए हमें यहां से एक्स्ट्रा लेना है यह कपड़ा यही चेंज आपको यहां पर करना है देखिए मैं एक बार आपको फिर से बता देती हूं यहां पर आपको हुकाई ब्रह चुब कर लिए चेंज एक्स्ट्रा लेना है यह दिखिए वैक पार को यहां से भी हम हटा देंगे फ्रन पार कि यहां पर यहां पर सीथी सीथी तो पहले इसको देखिए यहां से कट कर लेते हैं आक कि आपको समझने में आसानी हो तो देखे फ्रंट पाल भी हमारा यहां पर कट हो चुका है, अभी देखिए 17 पाले हम जो इसका फ्रंट पाल जो आरम हौल है इसमे हम गेराई करेंगे तो इसके लिए लिए एक बार हम फिर से यहां पर आरम होल और एंड शुल्टर का यहां पर निशान लगा लेंगे जो हमने बैक में लगाये бу support से मोही निशान याँ पर लगाएंगे और यहाँ पर देख़िए हमें half inch की यहाँ पर गेराई कर देनी है इस तरीकी से इसमें आप ज़्यादा गेराई यहाँ पर न करें इस तरीकी से देख़िए तो इस तरीकी से हमारा आरम होल का शेप यहाँ पर देखिए ड्रो हो गया है इसके बाद देखिए हमें क्या करना है अभी इसमें हम बैल्ट के लिए मार्किंग करेंगे तो उपर से देखिए इस तरीकी से इंस टेप को रखते विए एक निशान आपको 12 इंच पर लगाना है और यहाँ पर भी एक निशान 12 इंच पर लगाएंगे और स्केल की हेल्प से यहाँ पर सीधी लाइन हम ड्रो कर देंगे इसके बाद देखिए जो हमने यहाँ पर यह लाइन ड्रो की है इसके उपर एक निशान हम half inch पर लगाएंगे और यहां से देखिए हमें हलके हाथ से इस तरीके से गोलाई कर देनी है इस तरीके से तो यह देखिए belt का shape हमारा यहां पर बन चुका है इसके बाद देखिए यहां पर हम इसका जो neck है इसको draw कर लेंगे इसके बाद हम टक्स के निशान बनाएंगे तो पहले यहां पर हम नेक के लिए marking करेंगे नेक भृति यहां पर हम 2.5 inch रखेंगे और नेक लेंथ आप अपनी जोईस के एक रोडिंग आपर रख सकते हैं मैं यहां पर इसको देखिए 6 inch रखोंगी 6 inch पर मैंने यह निशान लगाया है और नीचे से देखिए मैंने neck भृति यहां पर 3 inch रखी है इसे जो हमारे जो neck का shape है बहुत ही अच्छा आता है आप चाहों तो यहां पर 2 inch भी रख सकते हो और यहां पर भी देखिए सिंपली मैंने round shape यहां पर बना दिया है और आपको यहां पर दिखिए एक चीज का ओर धान रखना है यहां पर जो shoulder है इसको भी यहां पर हमें गले की तरफ डाउन कर देना है quarter inch इतना अभी दिखिए यहां पर हम टक्स के लिए निशान लगाएंगे तो अभी आप यहां यहां पर देखिए धान से देखिएगा जो हमने हुकाई पटी के लिए लाइन ड्रो की है यहां पर इन स्टेप को रखते हुए एक निशान यहां पर हम 3.5 इंच पर लगाएंगे सेस्ट का फोर्थ पार्ट यहां पर सोरी सेस्ट का यहां पर दस्वाग आपको यहां पर लेना है और इसके बाद देखिए बस्ट पोइंट का निशान लगाएंगे जितना भी आपका बस्ट पोइंट है मैंने यहां पर 10.5 इंच पर निशान लगाया है तो यह लाइन हमारी बन चुकी है इस लाइन के दोनु तरफ हमें देखिए पोना-पोना इंच पर निशान किसे और जो आर्म होल तरफ से हम टक्स लगाएंगे इसको बीच सेंटर में निशान लगाना है और यहां से देखिए एक निशान हम धाई इंच पर लगाएंगे यह जो हमने मैन टक्स लगाया है ना हेवी टक्स और इस निशान को हम सीधा मिलाएंगे देखिए जो भी इसमें हम टक्स लगाएंगे इनके बीच की दूरी यहां पर हम 2.5 इंच रखेंगे इस बात का आपको जहां रखना है और यहां पर देखिए एक निशान हम 1.5 इंच पर लगाएंगे जो हमने यह पैल्ट के लिए लाइन ग् Skill की दि यहां से एक निशान मैंने 1.5 इंच पर लगाया है और इस निशान से एक निशान देखिए हम marking कर सकते हैं इसको देखिए ऐसी मैंने मिला दिया है और इसके बाद जो यहाँ पर हम टक्स लगाते हैं इसको हमें बीट सेंटर में लगा लेना है तो इसका दिखिए यहाँ पर इंस्टेप को रखते हुए हम बीट सेंटर करेंगे एड गाईज देखिए इस टक्स की लेंथ यहाँ पर हम टू इंच रखेंगे इस तरिके से तो यह देखिए बहुत ही आसान तरिके से हमारा जो टक्स का यहाँ पर यह शेप यह बन क्या है अब भी देखिए यह जो टक्स है यह हमें 1.5 इंच की लगानी है यहाँ पर हमें 1.5 इंच का कपड़ा यहाँ पर दबाना है तो इस तरी की से आप यह निशान बना लें यह देखिए 1.5 इंच कपड़ा हमारा इसमें जाएगा एंड जो आरम होल की तरब से हम टक्स लगाते हैं यह भी हमारा 1.5 इंच का ही लगता है एंड जो यह साइड का टक्स है इसको हमें 5 इंच का लगाना है 0.75 इंच का ध्यान रखें इस तरी की से दीखिए और इसको ऐसे मिला देंगे इस तरी की से ठीक है तो यह देखिए चारो टक्स हमारे यहाँ पर लग चुके हैं आप देख सकते हैं यहाँ पर देखिए हैं भल किसी ऐसे गोलाई करते हुए इसको ऐसे बना देंगे तो गाइस मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको यह समझ आ गया हूँ अगर अभी भी इसमें आपको कोई डाउट हो ता आप मुझे कोमेंट करके पूछ सकते हैं तो यहाँ पर देखिए इसकी मार्किंग हो जुकी है अभी देखिए जो इसका बैल्ट है इसको यहाँ से हम पर देखिए एक्स्टर रहेगा तो इसको हम यहाँ से कट करके निकाल देंगे इस तरीके से आप चाहो तो इसको आप जब इसमें सिलाई लगाओ उस टाइम पे भी कट करके निकाल सकते हो कोई भी दिक्कत नहीं है इसमें और अभी यहाँ से हम इसका जो नैख है इसको भी कट करेंगे तो देखिए गाईज यह फोर्टक्स ब्लाउज की कटिंग करना बहुत ही आसान है और अगर आप इस तरीके सी इसकी कटिंग करोगे तो आपका जो ब्लाउज है बहुत ही फर्प्रेक्ट बनेगा तो इस तरीके सी देखिए जो हमारा फ्रेंड और बैक है यह कंप्लीट यहाँ पर देखिए हो चुके हैं अभी इसमें हम स्लीव की कटिंग करेंगे तो इसके लिए देखिए हम यहाँ पर बैक पाट लेंगे और इसका जो आर्म होला इसको मैजर करेंगे तो उपर की कपड़ा जब इसमें स्लीव जोइन करते हैं तो कपड़ा बढ़ता है और फ्रेंट पार्ट का जो आर्म होल हो थोड़ा सा बढ़ा होता है तो यहाँ पर जो बचावा फैबरिक ता इसको देखिए मैंने एक बार फोल्ड कर लिया है दोनों स्लीव की हम साथ में कटिंग कर रहे हैं सबसे पहले यहाँ पर देखिए हम एक लाइन ड्रो करके कपड़े को सीधा करेंगे इसके भात देखिए हम लेंध के लिये निशान लगाएंगे जितने वी आपकी तयार लेंध है उसमें आपको वन इंश प्लस कर लेना है मैं तयार लेंद यहां पर 9 इंच रखोंगी तो मैंने यहां पर 10 इंच लिया है और यहां सी देखिए हम स्लीव को 3.5 इंच डाउन करेंगे 3.5 इंच पर मैंने निशान लगाया है और जो यह कोर्णनर है यहां से हम इस टेप को ऐसी तिर्चा रखेंगे जितने भी आपके ब स्लीव की कटिंग करेंगे तो आपका जो ब्लाउस का आरम होल की पिटिंग बहुत ही अच्छे से आएगी स्लीव का जो कपड़ा है वो कम ए एक्स्ट्रा नहीं होगा इंच परफेक्ट आएगा और यहां पर आप मोरी का हाप करके निशान लगा लें और जो इसका प्रंट कि मार्किंग हो चुकी है अभी इसको हम कट कर लेंगे देखिए बहुत ही आसान तरीका इस तरीके से आप इजिली स्लीव की कटिंग कर सकते हैं और इसको दिखिए भी खौलेंगे और यहां से इसमें जो गेराई के लिए मने लाइन रोकी है इसको भी यहां से कट कर है इस को बेट गए है तो स्लीव की देखिए यहां पर कट इसको हो चुकी है एक मसं ब्रीक यह कटो बहुए थे इसको भी ऑड़ कर देंगे यहाँ पर देखिए ब्लाउज हमारा complete cut हो चुका है I hope आज को यह वीडियो आपको पसंद आई हो प्लीज वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा और कोई डाउट हो तो प्लीज मुझे कॉमेंट करके जरूर से पूशिएगा और नेक्स वीडियो में आप क्या देखना चाहते हैं आप मुझे कॉमेंट करके वो भी बता सकते हैं थैंक यू सो मच गाइज